रिकवर्ड केसेज हैं वो 72 लाख से भी अधिक हो गए हैं जो विश्व की सबसे बड़ी संख्या है रिकवर्ड केसेज की साथ ही हमने देश में 10 करोड से जादा टेस्ट कर लिये हैं हमारा जो रिकवरी रेट है वो 90 प्रतिशत से अधिक हो गया है और जो क्युमिलिटिव पॉजिटिविटी रेट है उसकी डिकलाइन या उसमें जो गिरावट है वो लगातार बनी हुई है और आज जब हम आपसे बात कर रहे हैं तो देश में क्युमिलिटिव पॉजिटिविटी रेट 7.61 परसेंट है आज भी अगर केसेज पर मिलियन पॉपॉलेशन के आधार पर देखें तो भारत में सबसे कम केसेज प्रति मिलियन पॉपॉलेशन के हैं 5700 प्रती मिलियन अनेक देश ऐसे हैं जो developed western economies के देश भी उसमें शामिल हैं जो कि भारत से दुगने या पाँच गुने तक उनकी संख्या है cases प्रती मिलियन की यदि मृत्यू प्रती मिलियन देखें तो ये भी विश्व में सबसे कम स्तर पर भारत में बनी हुई है 86 deaths per million अनेक देश ऐसे हैं जहांकि भारत से अनेक गुना जादा मृत्यू प्रती मिलियन हैं और ये वो देश हैं जो की western developed economies में गिने जाते हैं और जिनकी स्वास्थे की व्यवस्था historically एतिहासिक रूप से काफी अच्छी मानी जाती है उसके बावजूद वहाँ death प्रती मिलियन बहुत अधिक हैं भारत की तुलना में अब अगर recovery rate को देखें तो ये recovery rate में आप देखेंगे कि आज ये 90.62 है जबकि पहली सितंबर को लगभग 76% recovery rate था तो ये लगातार बढ़ रहा है और ये एक अच्छा संकेत है ये हमने दिखाया है कि कैसे हम 70 लाख से अधिक recovered cases तक पहुँचे पहले 10 लाख recovery में एक लाख से 10 लाख होने में हमें 3 जून से 30 जुलाई का वक्त लगा याने 57 दिन लगे अगर हम सबसे रिसेंट 10 लाख की recovery को देखें तो ये 11 अक्टूबर से 24 अक्टूबर के बीच में हो गई यानि 13 दिन में ये 10 लाख recovery हुई. So compared to the first 10 लाख recoveries which took us 57 days, the latest 10 लाख recoveries have taken us only 13 days. So this is also a satisfactory sign. If we look at decline in case fertility rate अगर हम मृत्युदर को देखें तो इसमें भी लगातार गिरावट हो रही है ये एक दशमलव 77 प्रतिशत था पहली सितंबर को और अब ये घटकर एक दशमलव 50 प्रतिशत हो गया है जैसा हम समय समय पर आपको बताते हैं अनेक राज्य ऐसे हैं देश के और संग्शाशित चेत्र ऐसे हैं जहां मृत्युदर एक दशमलव 50 से भी कम है यदि हम देखें कि पिछले पांच सप्ताहों में औसतन प्रतिदिन होने वाली मृत्यु की संख्या में क्या ट्रेंड दिखाई दे रहा है तो आप ये देखेंगे कि 23 सितंबर से लेकर 6 अक्टूबर तक 1000 से ज़्यादा मृत्यु प्रतिदिन रिकॉर्ड की जाती थी और अब ये संख्या लगातार घट रही है और जो पिछला सप्ता है जो 21 अक्टूबर से 27 अक्टूबर का सप्ता है उसमें औसतन 615 मृत्यु प्रतिदिन दर्ज की गई प्रतिध और बचा ऑलने तर्ज तर्य की जात्फी लेक्स आणी बिकॉर्छ च्टूबर से ले जाइज़ए थावर मृत्यूबर ट्रतिज अग्या प्रोविश्यू पन्यूद मृत्ट ट्रतिज्द बेजार इसमें इसक्न प्रतिफिकु इन इसनीुप्र एफड व्यां ग जो नए केसे जा रहे हैं उनमें जो गिरावट का ट्रेंड है यहां हम वो दिखा रहे हैं आपको पिछले पांच सब्ताहों का अगर हम 23 सितंबर से 29 सितंबर के सब्ताह को देखें तो उसतन प्रतिदिन 83 हजार से ज़्यादा नए केसे जाते थे यदि हम पिछले सब्ताह को देखें 21 अक्टूबर से 27 अक्टूबर तक तो केवल 49,900 केस औसतन प्रतिदिन आए यहां मैं आपको ये चीज भी बताना चाहूंगा कि पिछले 24 गंटे में ये तो हम सब्ताही दिखा रहे हैं आपको और सब्ताह के आधार पर जो औसत प्रतिद दिन केस आ रहे हैं वो दिखा रहे हैं अगर पिछले 24 गंटे के आप केसे देखें तो वो 36,470 हो गए हैं तो वो संख्या भी घटी है यहां एक ध्यान देने की बात यह है कि जिन सब्ताहों में ये गिरावट का ट्रेंड देखा गया है उन सब्ताहों में जो हमारी औसत प आधार पर हम प्रती दिन अभी भी औसतन 11,000,000 टेस्ट करते हैं तो औसतन प्रती दिन 11,000,000 टेस्ट करने के बाद अगर इस तरह के नंबर आ रहे हैं तो ये ट्रेंड अपने आप में सिग्निफिकेंट है नहीं यहां पर यह भी आपको बताना चाहूंगा कि अगर हम टेस प्रती मिलियन देखें क्योंकि हम डेथ प्रती मिलियन की बात करते हैं केस प्रती मिलियन की बात करते हैं तो टेस्ट प्रती मिलियन में 75,600 से अधिक टेस्ट हम प्रती मिलियन इस देश में कर रहे हैं तो उसमें भी काफी बड़ी इंक्रीज हुई है यह active cases के decline होने का graph है जिसमें आप देखेंगे कि सितंबर के पहले सब्ता में 7,85,000 active cases थे यह वो case हैं जो अस्पताल में हैं या home isolation में हैं फिर यह बढ़ते गए और 18 सितंबर के लगभग इन फैक्ट 17,18 और 19 तीन दिन ये 10 लाग से जादा active cases लगातार रहे फिर इन में गिरावट शुरू हुई और अब 6,25,857 active cases हैं अब कुछ राज्यों की बात हम करना चाहेंगे ये 10 राज्ये हैं और union territories हैं जिन में की अभी भी कुल active cases के 78 प्रतिशत cases हैं ये cumulative आंकड़ा है याने historical आंकड़ा है प्रारंब से लेकर अब तक जितने भी case आए उनमें जो अभी भी अस्पताल में या isolation में बने हुए हैं तो वो 21 प्रतिशत से ज्यादा active case केवल एक राज्ये में हैं महराष्टर में हमने संख्या भी दिये उनकी एक लाग 34 हजार से कुछ ज्यादा active cases हैं और 15 प्रतिशत जो active cases हैं वो केरला में हैं उनकी संख्या भी हमने दी है 93 हजार से कुछ ज्यादा हैं बारा प्रतिशत active cases करनाटक में हैं और उसी प्रकार से अन्य राज्यों में हैं जिनकी संख्या हमने आपको दिखाई है अब इसी तरह का अगर trend हम मृत्यू में देखें तो जो 86 प्रतिशत कुल मृत्यू हैं वो इन 10 राज्यों में हो रही हैं जिनके आँक्डे हम आपके साथ share कर रहे हैं ये भी cumulative आँक्डे हैं historical आँक्डे हैं प्रारम से लेकर अब तक जो मृत्यू हुई है उसके आँक्डे हैं तो कुल मृत्यू जो कोविट से हुई उनकी 36 परसेंट से जादा मृत्यू केवल एक राज्ये में महराष्ट्र में हुई उसकी संख्या हमने आपके साथ साजा की है 43,000 से कुछ जादा संख्या है तमिल नाडू में 9 प्रतिशत से अधिक मृत्यू हुई करनाटक में भ देखना है कि पिछले 24 घंटे में देश में क्या हो रहा है क्योंकि उससे भी पता चलता है कि कहां इंफेक्शन कैसे बिहेव कर रहा है हो सकता है कि कुछ राज्यों में हिस्टॉरिकल बर्डन जादा रहा हो लेकिन पिछले कुछ दिनों में तस्वीर बदली हो तो वो भी ह हम आपसे साजा करना चाहते हैं ये वो पांच राज्ये हैं जहां पिछले 24 घंटे में देश में कुल हुई मृत्यू के 58 प्रतिशत मृत्यू हुए महराश्टर में 84 वेस्ट बेंगॉल दूसरे नंबर पर 59 दिल्ली तीसरे नंबर पर 54 चतीसगर चौथे नंबर पर 43 और करना पांच वे नंबर पर 42 तो ये चिंता की बात है और इन राज्यों से हम लगातार संपर्क में हैं हमने इन में से अनेक राज्यों में अपने केंद्रिय दल भेजे भी हैं कुछ वापस आ रहे हैं अपना काम पूरा करकर और कुछ अभी भी राज्यों में हैं तो जब ये वा परिवर्तन करने की आवश्यक्ता है यदी परिवर्तन की आवश्यक्ता है वैसी स्थिति में तो ये एक महत्वपूर्ण बात थी तत्य था जो हम आपसे शेयर करना चाहते थे पिछले 24 घंटे में जो नए केस आए तो कहां सबसे ज़्यादा आए 49.4 परसंट नए केस पांच राज्य और यूटीज में आए पिछले 24 घंटे में केरल में सबसे ज़्यादा आए 4,287 दूसरे नंबर पर पश्चिम बंगाल में आए 4,121 तीसरे नंबर पर महराश्टर में 3,645 चौथे नंबर पर करनाटक में 3,130 और पांचवे नंबर पर दिल्ली में 2,832 तो ये नए केसिस का केरल वेस्ट बंगॉल महराश्टर करनाट चिंता का विशह है और इन में से जो तीन मुख्य राज्ये हैं उनके साथ तो हम परसों ही एक विमर्ष कर रहे हैं केरल और वेस्ट बंगॉल और दिल्ली के साथ महराश्टर और करनाटक के साथ हम इसी सब्ता में विमर्ष करेंगे ताकि इसके बारे में भी एक रणनीती बनाई जा सके तो इस परिपेक्षे में ये जो आकड़े हमने आपको दिखाए हमारा क्या मानना है हमारा मानना है कि ये बहुत जरूरी है कि हम फिजिकल डिस्टेंस बना कर रखें ये बहुत जरूरी है कि सब लोग हर समय मास्क पहने ये भी बहुत जरूरी है कि लोग अपन के दोरान जो अभी हमने आपको स्लाइट दिखाई केसेज बड़े हैं केरल में बड़े हैं वेस्ट बेंगॉल में बड़े हैं महाराष्ट करनाटक और दिल्ली में बड़े हैं तो इसलिए ये जो सिध्धान्त हैं इनका पालन करना और अधिक आवश्यक हो जाता है तन्यवा दन्यवाद सर्थ मैं इन्वाइट करता हूँ मेंबर हेल्थ नीटिया योग ड़क्टर पॉल की अधिया धन्यवाद आज हम आज आफ्टरनून में हम जब मिल रहे हैं तो जो विश्वे हैं हालात बन रहे हैं इस पैंडेमिक के वो और भी चिंता जनक हो गए हैं और उस परिपेक्ष को हमें नहीं भूगना है आज हम देख रहे हैं कि यॉरप के बहुत सारे देशों में केसे लगातार लगातार बढ़र है और उनकी जो गती है बढ़ाव की अधिशन की बढ़ाव की अधिवन धिवन हायर था प्रीटरनु पेंडेमिक इस पीख इस पीख एंद डेव और जीजनल पीख fortunately because the health systems have now beefed up mortality rates are somewhat low but this virus is very mischievous you can see it लगरा था कि वहाँ समस्या शायदा लगबख ठीक हो गई है हालांकि ये भी मालूम था जैसे कि हमारे देश में है कि overwhelming population susceptible है वही एक pointer था कि मुसीवत दुबारा भी आ सकती है और ये हमें भी apply करता है लेकिन एक clear situation emerge हुई है विश्व में Northern Hemisphere में largely कि दुबारा से ये pandemic ने अपना जोर दिखाया है एक देश में नहीं बहुत सारे देशों में अमेरिका में तो तीसरी पी का गई है इसमें कई कई फेक्टर हो सकते हैं कुछ समझ पा रहे हैं कुछ नहीं समझ पा रहे हैं कुछ का अंदाजा ही है कहा जाए तो कि ये जो सर्दी का मौसम है Northern Hemisphere में शाद उसका रोल है ऐसा जनरली माना जाता है respiratory viruses के लिए अखने में जजसे के बीख झाएहर में तूजारे करल जा झाखले के हैं कुछ कर्सके जजसे करीड कर्ष सक्त dancers कर दीजस्ड कर ड्मादUp वे वेरी फॉर्चुनेट कि हमारा जो ट्रेंट है हमारी जो जर्णी है वो दूसरे डिरेक्शन में है यह एक फॉर्चुनेट बात है और यह भी दर्शाता है कि अगर हम ठीक स्टेप लेते हैं मेहनत करते हैं तो जो यहां की प्रस्थितियां है उसके मताबक हम इस बिमारी क को इस पैंडेमिक को कंट्रोल करने में सफल होते हैं यह भी दर्शाता है कि वो ट्रेंड इदर जा रहे हैं और हमारा ट्रेंड क्लियरली नीचे आ रहा है आज इतने कंसिस्टेंट आपको डेटा प्रिजेंट किया गया सेकेटी सर ने दिखाया कि हमारे जो रिकवर्ट केस केसिस हैं इतने ज्यादा हो गए हैं तब्य प्रतिशत तक पहुंच गए हैं हमारे एक्टिव केसिस की संख्या फिनॉमेनली लो हो गई है तो यह दर्शाता है कि ठीक मेनत होती है सब की साथ मिलके सब भागीदारी लेते हैं सरकार भी और सिटिजन्स भी तो रिजल्ट आत हैं तो यह एक फॉर्चनेट बात है कि हमारा ट्रेंड ठीक की तरफ है दो तीन स्टेट्स में दूसरा ट्रेंड चला हुआ है वो एक फिकर की बात है केरल में बेस्पिंगॉल में दिल्ली में तीसरी पीक आई है बड़ उस तरफ जा रही है इसका मतलब आज ये भी है कि सक होती है लेकिन हमें सक्सेस को गवा नहीं देना है और सक्सेस को रहते हुए ही टेकन फार ग्रांटीट करें ऐसा संभव नहीं है यह हमने यॉरोपियन और अमेरिकन सिच्वेशन को देखके भी अपने आप से हम सीख लेते हैं इस आज तो आज हमारे पास जो कंट्रोल है उसको हमें संजोना है बचा के रखना है और उसको पक्का करना है यही एक मैसेज दुबारा हम आप सब के सामने प्रस्तुत करते हैं जो मृत्यू की दर कम हुई है पान्सो के नीचे पर टे की डेथ आ गई है इस रिमार्किबल लगता था कि बहुत मुश्कल होगा लगता था कब आए लेकिन अब यह संबव हो गया है नए केसेज 40,000 के नीचे हैं 36,000, 37,000 तक पहुंच चके हैं कहां हम 95,000, 96,000 पर डे की सिचुएशन में थे अभी कुछी हफते पहले और यह कंसिस्टेंट डिकलाइन है और यह दर शाया गया है और बड़े कंसिस्टेंसी को भी आगे बढ़ा के दिखाता है कि टेस्टिंग रेट है हमारा अच्छा रहा है और पॉजिटिव टी रेट कम हुआ है confidence देता है कि overall pandemic जो है वो हमारे काबू में है और नीचे आ रही है यह खुशी की बात है हमें याद रहना चाहिए कि यह एक मौका है हम सब के लिए दिलाई का नहीं और मेहनत का उसकी वजा यह है कि इलाज के नहीं उनके उपर हम और मेहनत करेंगे तो संक्रमन और वायरस का प्रभाव और भी छोटा होगा इतने की बजाए नेरो होगा और वो दो स्टेप्स है एक स्टेप है कि हमने जो हमारा track, test, trace और treatment का जो अप्रोच है उसके उपर हमें जोर लगाना होगा surveillance पे जोर लगाना होगा और उसका principle बिल्कुल simple है कि जब एक कोई test positive हुआ तो वो व्यक्ति isolation में होगा और उस period के लिए isolation में होगा जो कि हमारे SOPs कहते हैं हम अलाओ करते हैं कि isolation घर में हो precautions के साथ conditions को meet करते हुए लेकिन हम ये भी encourage करते हैं कि इस isolation को पका रखना और risk minimum हो इस व्यक्ति का serious disease होने के ओपर action के लिए तो जो covid care centers हैं उसमें हम isolation को कर्यानवित कर सकते हैं जो positive है वो isolated है क्यों दो वज़ा से कि एक तो वो दूसरे को संकरमन नहीं फलाए नमबर दो वो ऐसी वेवस्ता में आए जो कि उसके उपर नजर रख रही है कि उसमें खराबी हो तो हमें आगए action क्या लेना है God forbid बहुत सारे cases mild रहते हैं अच्छी बात है लेकिन जब खराबी आती है तेजी से हालात बिगड सकते हैं तो जो क्या principle हुआ positive case को isolate करना है यह surveillance control की हमारी local bodies की हमारे सरकार की हमारे departments की भी जिम्म तो है ही जिम्मेवारी लेकिन हम सब को भी यह पता होना चाहिए कि positive case को भले भ ख्याल करके पूरी support करके हमें isolate करना है इन दो बजा के लिए लेकिन दूसरा step equally important है कि जिन contacts को वो व्यक्ति का साक्षादकार हुआ पिछले पांच दिनों में उन व्यक्तियों को हमें quarantine करना है उनको भी अलग करना है contact का मतलब यह नहीं कि मैं positive हूँ contact का मतलब है कि मैं उनके contact में आया मुझे 15 मिनर से ज्यादा साक्षादकार हुआ दिन में कुल मिला के और मैं को रिस्क हो सकता है तो इस व्यक्ति को contacts को quarantine नहीं करेंगे तो contacts जो हैं वो अगर infect हो चुके हैं तो समाज में हैं संक्रमन बढ़ाएंगे तो दूसरा element यह है कि contacts have to be quarantined and a good program suggests is the one where at least for one positive case for one positive case there are 15 to 20 contacts at least more than 10 who are quarantined and they are quarantined with respect, with dignity, with full support family, system, everybody contacts में जए कुछ positive होंगे ऐसा करने से वो positive cases दूसरों को संक्रमित नहीं करेंगे और यह भी हमारी जिम्हारी है कि इन जो quarantine में जाए उसको stigmatize बीना करे हुए हमें support करना है तभी यह सब्भा वो पाएगा और पांचमें से आठमें दिन कॉंटैक्स के हिसाब से हमारे ICMR का प्रोटोकॉल है आप टेस्ट कराईए टेस्ट में अगर negative है तो अब आपको 15 दिन quarantine नहीं होना चौता दिन quarantine नहीं होना है positive case isolate होता है quarantine जो हुए है वो contacts है वो quarantine होंगे टेस्ट negative आएंगे वो आ सकते हैं सामने अब मान लीजिए कि अगर हम इस पे बहुत ज़्यादा मेहनत करें इस काम के उपर परफेक्ट करें तो ये जो संक्रमन आप नीचे आ रहा है इसमें गती और बहुत तेजी से आएगी हमारा अब जो number है 90,000 को करना एक चीज है system के लिए लेकिं 36,000 को करना असान है कल को ये 24,000 हो जाएगा तो हम और गती ला सकते हैं कहने का मतलब ये है कि जब संक्रमन सबकी मेनस से कम हुआ है तो इस strategy जो की हमारा pillar है strategy fundamental pillar है ये इस approach का इसके बिना तो बढ़ता ही है अपनी मर्जी पे है अगर हम करेंगे तो हमारा संक्रमन और narrow होगा छोटा होगा दब जाएगा chains of transmission हमारे काबू में आएगे और हम ये जो चलता हुआ है बिलकुल नीचे तक लाके संभल कर सकते हैं तो मेरी बिंती ये है कि इसमें जो government है उसका रोल है department of health का रोल है local bodies का रोल है municipalities का रोल है हम सब का रोल है कि इस इस चीज़ को हम निभाएं कि जो positive है वो isolated है as per protocol जो उसके contacts है वो quarantined है as per protocol और उनकी testing हो और वो वापिस आएंगे ये हमें करना है ये उनके लिए भी अच्छा है और दूसरी approach इसके साथ आप ये जुड़ रही है कि हमें ये भी देखना है कि जो test positive हुआ वो कहीं cluster में तो नहीं था ये नई सोच बनती जा रही है थोड़ा पीछे घट के देखना होगा कि ये पिछले चार दिन पाइच दिन पहले आट दिन पहले क्या ऐसी जगा तो नहीं था जहां पे कोई group था तो वो group भी हमारी नजर में रहना चाहिए उसमें से भी जो contact हुए है उनको हमने quarantine करना है थोड़ा सा पिछली तरफ नजर डालने की जरूरत पड़ती है इस देखने के लिए कि ये कहीं cluster में तो नहीं था कोई super spreading event का हिस्सा तो नहीं था मैं चाहूंगा कि इसको भी सब हम सोचें और इसको भी हमने अपनी जो strategy उसमें समिलत किया गया है तो looking for a super spreading event in the case of an individual positive case is an important area of our work and we are learning that super spreading events happen when we are together not only in very large numbers but also in medium numbers where infection can spread from one to seven people of course there are super spreading events where it spreads to 50s and more so we have to be mindful that such super spreading events are avoided and secondly when we are looking at our strategy to control then we take note of this और इसके बाद ये prevention की बात हो रही आज तो एक prevention का कि एक से दूसरे को ना जाए लेकिन primary prevention की वो ही बाते हैं जिनका जिक्र अभी राजेश पुश्ण जी ने कहा करा कि हमें उस जदो जहद में जुड़ना है उस जानंदोलन में जुड़ना है कि हम अपने COVID appropriate behavior के बारे में कोई भी डिलाई नहीं अपनाएंगे इस मंच से इसकी चर्चा पहले भी हुई है बार बार हुई है आठ अक्तूबर से एक खास effort किया गया उसके पशात माने परधान मंतरी जी ने संबोधन किया सब देशवासियों के साथ और फिर मंच की बात में फिर दुबारा उन्होंने हमें याद दिलाई कि ये जो तीन हमारे principles हैं कि हमें मास्क पहनना है हमें दो गज की दूरी बना के रखनी है और हमें अपने हाथ को हाथों को दोना है स्वच रखना है सानिटाइज करके रखना है इन तीन principles को हम अपनाएं तो हम prevention कर रहे हैं जब बचाव prevention नहीं हो पाता तो इलाज की बाते होती हैं और डॉक्टर भार कर कुछ बताएंगे हमें कि नई चीजों की तरफ हम कैसे बढ़ रहे हैं तो जब prevention की बात हो रही है तो ये दो prevention की approaches हमारे हाथ में है जानन दोलन की तरह दूसरा है कि शुरुआत हुई है तो उसको दबाओ ताकि आगे ना बड़े further prevention, secondary prevention हो उस चीज़ की उसकी बात मैंने करी है उसके भी धिलाई नहीं हो सकती और COVID appropriate behavior को भी अपनाने में कोई धिलाई हम नहीं करेंगे उत्सव के दोरान उत्सवों के दोरान हमने देखा है कि जनता ने परधान मंतर जी की request को सुना और काफी हद तक सायम दिखाया ये बहुत बड़ी बात है अज़ देश ने करके दिखाया हमें उसको congratulate करना है उसके सराहना करनी है लेकिन ये भी याद रहे कि अभी ऐसे उत्सव और भी आने वाले है अभी काफी challenges आगे भी आएंगे और अगर हम इसमें falter हुए हैं और जितने भी हुए हैं इसका नतीज़ा अभी 10-12 दिन आठ दिन के बाद 10 दिन के बाद पता चलेगा क्योंकि संक्रमन को प्रकट होते होते 7-8 दिन, 10 दिन का प्रकफा होता है लेकिन जब लेकिन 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 को आपनाने में और भी टेजी और भी इंटनिटी हमें लानी होगे In sum, I am submitting to you that we are fortunate that today we are showing a decline of the pandemic, except in two or three states. This decline is particularly noteworthy because in other countries of the Northern Hemisphere, there is a severe increase in the intensity of the pandemic. We have to protect these gains both through surveillance, containment, contact tracing, isolation, quarantine strategy, as well as individual behaviors which reduce the spread of infection from one to the other, both ways, from me to you, from you to me. And this we must be committed to as an individual, as families, as communities, as a nation. We have an online question. There are reports that cases in children surged in Mizoram. Specifically, the state has decided to close the schools again. Is the center going to issue any supplementary advisory? Can ICMR say what is the rate of infection in children in India and Kawasaki-like disease in them? I think children were thought to be protected. However, we have some evidence that children can also be spreaders or rather super spreaders. We have this question regarding Mizoram. Mizoram has what percentage of cases we have in Mizoram? 315 active cases. 315 active cases in Mizoram. And here the question was regarding Kawasaki disease. Now, Kawasaki disease is a disease which is autoimmune, affects children who are less than 5 years of age, and presents with fever, presents with thrombocytosis, and also presents with the arteries of the heart, which become dilated and bead-like or aneurysmal. So this is a rare condition. Affects males more than females and is more common in the U.S., less common in India. And this has been described with COVID in different parts of the world. We have had, I don't think, any experience of Kawasaki with COVID in India at the moment. It's a very rare condition. Having said that, we have to remember that once this affects very small children, and the arteries of the heart get dilated and clots can form in that and can lead to heart attacks and can also be harmful for the child. So we have to watch it more carefully, particularly in Mizoram, where more children were affected, more recent, the schools have been closed because they found that some children were affected, although the active cases are just 315. And overall, the figure in India is that below the age of 17 years, only 8% are positive. And below 5% would be much less, and we can come back with that. Figures would be probably less than a percent or so. We can come back with that. There is another online question. How is the health ministry addressing the training and reorientation needs of the health care workers for COVID and other health care services? You see, the training needs and orientation needs of health care workers, including doctors and nurses, could not be addressed by adopting conventional means during the COVID period. So therefore, the government of India came up with an electronic learning platform which was meant for all the ministries and departments of the government of India. And this platform is called iGOT. On the iGOT platform, Ministry of Health created 55 courses. And these 55 courses were available for doctors, for nurses, for paramedics, and other frontline health care workers. And roughly more than 19 lakh doctors and nurses and health care workers have utilized these 55 digital training courses on iGOT. We would, since it's an interesting subject, maybe next time we interact with you, we will make a small presentation on how iGOT platform was utilized by the health ministry and other ministries in tackling COVID. 24. Sir, Jacob Koshy from the Hindu. It's a question for Dr. Paul. There have been claims from, I mean, some certain states, there have been claims from certain states that a vaccine might be offered for free. So I just wanted to ask you as the chairman of the vaccine committee, have there been discussions on can a vaccine be given free and what are the costs on the exchecker or the center will have to bear if such a situation were to arrive? And secondly, are there any follow-ups to the more vaccine candidates other than the three that are in, you know, advanced trials? Thank you. I'll ask Dr. Bhargav to respond to the second part. It may be an update. But let's say, you know, a vaccine scenario is a dynamic scenario because we still don't have any single vaccine in the world which has been licensed for use after phase three. Some countries have started emergency use after phase two. So let's remember that today there is no vaccine. As I said, we are fortunate that on Indian soil trials are being done and India is fortunate to have a great industry for vaccine. Having said that, we are working in the committee that you referred to to look at our approach toward vaccine scale-up and vaccine implementation as and when the vaccine, effective, safe vaccines become available. And in that regard, the access to vaccine will be in such a way that if the vaccine supply is not, you know, like unlimited, prioritization has to be done and the prioritization principles will determine based on the availability of the vaccine, who should be getting those vaccines, and those principles are being evolved and being discussed. Overall, we can say with responsibility that resources will not be an issue in ensuring access to vaccine as it unfolds. We have requested the state government to wait for overall picture to become clear and to take a national approach toward engaging the companies and deciding the criteria for vaccines, et cetera. So the state governments have made these statements. They should be respected. But from the effort and the discussions in the committee of the union government, yes, the approach is being fine-tuned, blueprints are being done, preparations are being made, and in order to deliver vaccine to the priority groups, to the extent that we can foresee, there is absolutely no problem in terms of resources. Thank you. 2.56. Yeah. Any more news? There are three candidates which are in the different stages of clinical testing, and we are aware that one of them, the Covax, is in, got approval for phase three, and they will start the phase three very soon. They have completed their phase one. They have completed their phase two. They are collecting the samples of the phase two patients, and that should complete in this week. The Cadillac is also progressing with their phase two, and they will be applying for their phase three as soon as they are ready for that. The serum has, is in the process of completing its phase two B and three trial, but they are also having the phase three trials being done in Brazil, South Africa, and the United States. They have the UK MRC, said that the phase three results can be pooled from these three, and then they will come back with the results of that. So that should happen. We are looking forward to that. In terms of other candidates on the Indian soil, there are four or five more candidates which are in the preclinical testing and evaluation, and they will be rolled out into phase one, phase two, as and when they are ready. My question is Dr. Paul. Sir, I know that the vaccine is about to make a cold chain, and maintain it. What is it prepared for? And how is it reached to the primary level? How is it reached to the right direction? How is it reached to the right direction? How is it reached to the right direction of the vaccine? Secretary Sir, Coal chain के बारे में जो नैशनल एक्सपर्ट ग्रूप है, उसके भीतर एक सब ग्रूप बनाया गया है, जो coal chain की आवशक्ताओं को देख रहा है, वर्तमान में भी जो हम युनिवर्सल इम्मुनाइजेशन करते हैं, उसमें 28,000 से जादा लोकेशन्स पर हम coal chain की सुविधा का इस्तेमाल करते हैं, और ये 28,000 से जो जादा जगें हैं जहां coal chain की सुविधा का इस्तेमाल अभी केंद्रिये सरकार कर रही है, ये सब सरकारी सुविधाएं हैं, इनको enhancement कैसे किया जाए, इनका strengthening और capacity augmentation कैसे किया जाए, इस पे भी काम चल रहा है. 29. Sir, मैं ब्रह्मा परकाश्यों जीनूस से, मेरा सवाल है, दिल्ली को लेकर आपने बताए, जिन पांच राज्यों में मामले 24 खंटे में बड़े हैं, दिल्ली में भी बढ़ रहे हैं, या फिर कोई और वज़य है, लोग पालन नहीं कर रहे हैं, कोरोना प्रोटोकॉल का क्या बज़य मानते हों, दूसरा, ऐसे कितने राज्यों हैं, जो कोरोना मुक्त हो चुके हैं? देखे, सबसे पहले तो मैं आपका जो अंतिम प्रशन उसी से शुरुवात करता हूँ, कोई अनावश्यक जोश या होड नहीं होनी चाहिए अपने को करोना मुक्त गोशित करने के लिए, जिन देशों ने ये किया, उन्होंने उसके दुश परिणाम देखे, तो इसलिए हमारा सुझाओ केंदरिय स्वास्ते मंतराले के रूप में सभी राज्यों को और सभी संग शासिच छेत्रों को ये है, कि जो टेस्ट, ट्रैक, ट्रेस और ट्रीटमेंट की स्ट्राटेजी है, उसका पूरी सचेश्टता से पालन करें, और जो सावधानी है, उस में कोई ढिलाई ना बरते हैं, तो ये तो एक हिस्सा हुआ, दूसरा हिस्सा जो दिली की बात है, उसमें मैं कुछ तथ्या आपको बता देता हूँ, कुछ और चीजें डॉक्टर पॉल बताना चाहेंगे, क्योंकि जून के महीने में जब दिली में हालात चिंता जनक हुए तो केंद्रिय ग्रहम अंत्राले के नेत्रितों में जिस टीम ने दिली के लिए स्ट्राटेजी तयार की थी, वो उस टीम का नेत्रितों भी डॉक्टर पॉल ने किया था, जब हम कहते हैं कि 24 घंटे में पांच राज्यों ने इतने केसिस रजिस्टर किये या दर्ज किये, तो उसमें किसी राज्य को न तो हम अच्छा कह रहे हैं और न बुरा कह रहे हैं, हम केवल ये कह रहे हैं कि जो क्यूमुलिटिव फैक्ट्स हैं या जो एतिहासिक तत्य हैं, जरूरी नहीं है कि वो तत्य पिछले 24 घंटे में या 48 घंटे में या 72 घंटे में न बदले तो जहां एक और हमें एतिहासिक तत्यों को ध्यान में रखने की जरूरत है, वहीं हमें निकट इतिहास में क्या हुआ उसको भी देखने की जरूरत है। 22 hours. Because that gives us an indication of any fine tuning that is required in the strategy to tackle the pandemic. तो ये परिपेक्ष है, तो ये परिपेक्ष है, तो ये परिपेक्ष है, this is the context in which we look at these numbers. The idea is not to praise or to run down a state government or a union territory government. Having said that, let me also tell you that in case of Delhi, for three successive days, the new case numbers were 4000 plus as all of you know. Then the numbers have come down. It is not as if they have climbed up, you know, continuously. So, last 24 hours, only 2800 cases have been reported. However, what is worrying for us is that the cumulative positivity that Delhi is reporting is 8.06%. If we look at the weekly positivity that Delhi is reporting, that is 7%. So, therefore, these two things have to be seen in tandem. इन दो तत्थियों को एक साथ देखा जाना चाहिए, कितने नए केस आ रहे हैं, और positivity की दर क्या है, और जब आप दोनों चीजों को एक साथ देखते हैं, तब आप इस तरह के प्रशन कर सकते हैं, कि दिल्ली में कुल कितने टेस्ट हो रहे हैं, उन टेस्ट में RT-PCR का अनुपाद क्या है, उन टेस्ट में Rapid Antigen Test का अनुपाद क्या है, जो लोग Rapid Antigen Test में Symptomatic Negative हैं, क्या वो शत्प्रतिशत RT-PCR टेस्ट से कवर किये जा रहे हैं, कि उसमें कुछ लोग छूट जा रहे हैं, यदि छूट जा रहे हैं, तो क्या वो लोग संकरमन फैलाने की स्थ जो भी containment areas हैं, उन में क्या house to house active case search हो रही है कि नहीं हो रही है, यदि हो रही है, तो कहां पर और चीजों को बहतर करने की आवज़ शकता है, तो ये सारी चीजें हैं, when we engage in a dialogue with a state government or a union territory administration, these are the facts that we develop, that we discuss and it's an open discussion where we learn from the state government's experience and state government learns from the scientific input or technical input that is given by specialists like Dr. Paul, Dr. Bargov and Dr. Guleria who is not here, Dr. Paul, if you would want to add something to this. देखें, यहां तीनी चीजें हैं जो की number को determine करती हैं, उसमें से पहली theoretical है, theoretical कांसी है, क्या ये virus बदल गया, जहां तक हमें समझ गया, ऐसा virus में कोई बदलाव नहीं है, क्या environment बदल गया, हमें दिखाई दे रहा है कि winter आने से virus की मार जो है, जो है, वो ज्यादा होता, वो ह ये relationship SARS-CoV-2 वाइरस के लिए apply होता, ये भी अपने में doubtful है, लेकिन precaution लेके चले हैं, pollution बढ़ी है, उसे effect बढ़ सकता है, ये भी हमने सुना है, तो एक तो चीज ये रख लिजिए, जो की, इना वे पूरी तरह से हमें समझ में नहीं है, एक चीज पता है कि वाइरस वो ही ह जो देश में चला हुए है, फिर हम दोई चीजों पर वापिस आते हैं, अगर नए cases बढ़ रहे हैं, तो पहली बात ये आती है कि क्या हम अपने आपने behaviors उसी रफतार से अपने intensity बना के रखी है, जितना की करना चाहिए, और जो संभव कर सेके कि ये decline हो, तो उसमें हम कितन अपना रहे हैं, मुझे उमीद है कि पिछले कुछ हफतों में, दिनों में ये जो COVID appropriate individual behaviors है, उसमें बड़ोतरी हुई है दिली में, ये भी मान के हम चल सकते हैं, लेकिन क्या हम 100% पर पहुंचे हैं, 90% पर पहुंचे हैं, तो जब उसमें perturbation होती है, तो हम ground lose करेंगे, और इस सबंकी वज़ा से कठ होने की जो tendency हुई है, उसमें कमी आई है, तो हमें नुकसान होगा तो, इसमें हो सकती है कि कमी रही हो, दूसरी बात है जो Secretary साब ने कहीं, कि अगर हम containment की जो बात करें, कि एक को हो गया, उस से आगे ना बढ़े, उसमें हम कितनी चौकनने होके, कितनी प्रोटोकॉल बेस्ट हम मेहनत कर रहे हैं, यह उसके उपर भी निर्वर करता है, आपको याद होगा कि पहली पीक के बाद जब दूसरी पीक, जब पहली पीक के बाद डिकलाइन हुआ, ड्रमाटिक डिकलाइन हुआ, तो एक बहुत ही सशक तरीके से surveillance containment strategy को जोर दिया गया था, और उसके principle जो अभी मैंने भी बताए, और सेकेटरी साब ने भी बताए, वो ही है, कि जो case है उसको isolate करो, जो contact सनको quarantine करो, और बहुत जगा फैला हुआ, तो उसको आप containment zone बनाएए, यह भी पकी बात है कि पिछले दिनों में जो containment zones बनी, उसमें containment के effort दिखाई दे रहे थे क्योंकि ज्यादा केसे पचास प्रतिशत के करी वहां से आने शुरू हो गए थे, यह भी मालूम है कि टेस्टिंग अच्छी चली हुई थी, बड़ भी रही थी, लेकिन उसमें थोड़ी सी अब उसमें कमी आई है, so we are dealing with things which are, you know, somewhat good, somewhat at times some laxity is there and this applies to every state, wherever things happen in the other direction, that is the reason, so इनी मेंसे ही हमें अपने reasons को खोजना होगा, कि अपने behavior हमारे कैसे चले हुए हैं, इकठ में कैसे चले हुए हैं, उत्सब़ों में हम कैसे कर रहे हैं, क्या वो कंट्रोल में है कर नहीं, और दूसरा कि हम इस के chains of transmission को दबाने में कितने सफल हो रहे हैं, जितना ज्यादा द और दिली में जो बड़े हैं, उमीद हैं जो अब कम होने शुरू हुए हैं, ये pattern जो sustain रहेगा, एक point ऐसा भी आया था कि well below thousand आने शुरू हो गयते और उस time पे सारी situation control में, ये सब हमारे ही हाथ में है, वाइरस के संक्रमन को रोकना is in our head, वाइरस की अपनी मर्जी से तो वो सब को infect करेगा, हम जितने effort करेंगे individual level पे और system level पे उतना ही ये रुकीगा, और हमें उमीद है कि हम उसी तरफ दिली में भी बढ़ रहे हैं, thank you. सब्सक्राइब करना चाहिए, और कोरोना महामारी कब बीमारी में तबदिल होगा? यदुन Think अलए किंज तो से पूस्कित, जिस्यो में पॉस्ट्टा मै यदिध cảना ही में को हो तो तो सिट मिद कर।ोई झाल झाल